हेलो फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में बताने वाले हैं जील का अर्थ क्या होता है और सेंटेंस में उसे यूज कैसे करते हैं। So let's start the video. Zeal का अर्थ होता है उत्साह, जोश, धनु। तो चलिए इसको सेंटेंस में और भी अच्छी तरह से समझ लेते हैं। Example, his zeal is represented in a two fold aspect. इस सेंटेंस का हिंदी में मतलब है उनके उत्साह को दोहरे पहलू में दर्शाया गया है। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल जान लेते हैं। His zeals and energy meet everywhere with conspicuous success. इस सेंटेंस का हिंदी में मतलब है उनका जोश और ऊर्जा हर जगह विशिष्ट सफलता के साथ मिली। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल जान लेते हैं। You have the zeal, we know the cause. इस सेंटेंस का हिंदी में मतलब है हमारे पास जोश है, हम क्रॉस को जानते हैं। तो चलिए आखिरी एग्जाम्पल जान लेते हैं। In later years he threw himself with zeal into politics. इस सेंटेंस का हिंदी में मतलब है बाद के वर्षों में उन्होंने खुद को जोश के साथ राजनीति में उतारा। आई होप फ्रेंड्स आपको आज का ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, साथ साथ हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you for watching.